Economics से रिलेटेड जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, तो लास्ट तक देख लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अब ये जो एमसीक्यू की सीरीज़ है वो कौन कौन से एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, तो अगर हम बात करें यहाँ पर C U E T M A economics twenty twenty four के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा। साथ साथ अगर हम बात करें यहाँ पर डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम्स के लिए, और अगर हम बात करें आपके एकलव्य स्कूल जो आपके एम आर एस के एग्ज़ाम के लिए भी आपके हेल्पफुल हेल्पफुल रहने वाला है, U P T G T P G T exams के लिए भी हेल्पफुल रहने वाला है, तो लास्ट तक देख लीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि ये सीरीज़ कंटिन्यू रहने वाली है जिसमें हम जो है आपके माइक्रो मैक्रो पब्लिक स्टैटिस्टिक्स और अदर जो है सब्जेक्ट्स को यहाँ पर कवर करेंगे। अगर आप हमारे टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करना चाहते हैं फॉर डिफरेंट एग्ज़ाम्स, तो आप जो है eight two eight seven one two nine seven one two इस पर कांटेक्ट कर लीजिएगा, जिस पे कि हमारा टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है फॉर डिफरेंट प्रोग्राम्स, तो आप लोग ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। टॉपिक वाइज आपके टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है। अगर आप हमारे बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसी पे है जो है कांटेक्ट कर लीजिएगा। तो पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और इम्पॉर्टेंट भी है। What is primary objective of measuring national income, यानी नेशनल इनकम को मापने का जो तरीका आपके प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? To track change in population पहला ऑप्शन है, दूसरा है to assess overall health of the economy, to determine distribution of wealth, या फिर कैलकुलेट गवर्नमेंट डेप्ट। याद रखिएगा कि नेशनल इनकम यानी राष्ट्रीय आय से हम क्या मापते हैं, आपकी overall health of the economy, ठीक है, इससे इससे हम मापते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब हम हिंदी में देख लेते हैं। तो यहाँ पर है आपके राष्ट्रीय आय को मापने का प्राथमिक उद्देश्य क्या है, तो अर्थव्यवस्था के समग्र स्वास्थ्य का आकलन करना, ठीक है, इसका जो है आपकी प्राथमिक उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not method of measuring national income, कौन सा यहाँ पर मेथड नहीं है। तो नेक्स्ट देखते हैं ऑप्शंस को। तो पहला ऑप्शन है आपका expenditure approach, income approach, production approach, distribution approach, ठीक है। आप सभी को पता है कि राष्ट्रीय आय को मापने के तीन तरीके होते हैं। पहला आपका है वैल्यू एडेड मेथड, ठीक है, वैल्यू एडेड मेथड ये पहला तरीका है। दूसरा हमारा है इनकम, ठीक है, इनकम मेथड, और तीसरा आपका है एक्सपेंडिचर मेथड, ठीक है, एक्सपेंडिचर मेथड जो है तीसरा अप्रोच है इसको मेज़र करने का, ठीक है। तो यहाँ पर कौन कौन सी विधियाँ हैं आपको याद रखना है। आय विधि, ठीक है, पहली विधि जो है आपके अंदर है वो आपका है आय विधि। दूसरा है आपका उत्पादन विधि, ठीक है, और इसको मूल्यवर्धित विधि भी कहते हैं। और अगर हम बात करें नेक्स्ट जो है आपका व्यय विधि, ठीक है, व्यय विधि, ठीक है। ये तीन विधियां यानी इनकम मेथड, value added method, expenditure method. तो इसमें से कौन सा नहीं है? अगर हम बात करें तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन अप्रोच कोई एक ऐसा अप्रोच नहीं है जिससे कि हम राष्ट्रीय आय को मापन करेंगे, ठीक है, यानी राष्ट्रीय आय को हम मापेंगे, ठीक है। तो नेशनल इनकम होता क्या है? Total value of final goods and services produced by the normal residents during a accounting year after adjusting depreciation, यानी हम डेप्रिसिएशन को माइनस कर देते हैं तो हमें जो है राष्ट्रीय आय प्राप्त हो जाता है। और राष्ट्रीय आय को हम किससे लिखते हैं? Net national product at factor cost, ठीक है। याद रखिएगा हमारे कितने एग्रीगेट्स होते हैं। अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय आय को मापने के कई तरीके होते हैं, कई एग्रीगेट्स होते हैं, जिसमें कि आप मतलब आपके जो एग्रीगेट है वो टोटल एट है, एट एग्रीगेट होते हैं, ठीक है। आपको अगर डिराइव करने का तरीका आइडिया होगा तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको हमेशा के लिए वो दिमाग में सेटल इन रहेगा, ठीक है। तो अगर हम बात करें net national product at factor cost, इसमें याद रखिएगा टैक्सेस, यानी आपके जो जो टैक्स होते हैं वो आपके इसमें इंक्लूड नहीं होते हैं, डेप्रिसिएशन नहीं इंक्लूड होते हैं, और नॉन फैक्टर जो इनपुट होते हैं वो भी आपके इंक्लूड नहीं होते हैं। तो फर्स्ट ऑफ पहला पॉइंट है आपका, पहला पॉइंट क्या है आपका, जो नेशनल इनकम यानी राष्ट्रीय आय को मापने का तरीका है वो क्या है आपके net national product at factor cost को हम बोलते हैं आपके आपके नेशनल इनकम मापने का मतलब आपके तरीका। पर एक चीज़ और होती है, डोमेस्टिक इनकम को हम कैसे नापते हैं? तो डोमेस्टिक इनकम को मापने का जो तरीका होता है वो आपके होते हैं N D P at factor cost, ठीक है, N D P at factor cost. अब थोड़ा सा इसके डेरिवेशन को समझते हैं, अगर आपको पॉइंट समझ में आएगा तो ज़रूर से हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो अगर हम बात यहाँ पर करें जो एग्रीगेट्स में, तो आपके अगर हम आठ पॉइंट्स लें, जिसमें आपका पहला है ग्रॉस, ठीक है, फिर आपका है नेट, ठीक है, दो पार्ट्स और डिवाइड करते हैं आपका डोमेस्टिक, ठीक है, और फिर हम देखेंगे आपके नेशनल, ओके, और फिर आपका आता है मार्केट प्राइस, ठीक है, मार्केट प्राइस एंड आपके फैक्टर कॉस्ट, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ग्रॉस और नेट का डिफरेंस समझे कि what is gross and what is net. तो किसी भी वस्तु की जो रियल प्राइस होती है, है ना, जैसे मान लीजिए कि ये फ़ोन है मेरा और इसकी प्राइस टेन थाउजेंड रुपीज़ है, ये हमारा क्या है, इसकी ग्रॉस कीमत है, ठीक है, ग्रॉस कीमत है इसकी, उसको हम लोग बोलते हैं real price of the good is gross, है ना, ग्रॉस उसको कहेंगे। पर वहीं पर अगर हम उसमें से डेप्रिसिएशन, क्योंकि आप सभी को पता है कि अगर उस फ़ोन को हम कुछ समय बाद बेचने जाएं तो क्या आपको ये दस हज़ार कीमत मिलेगी क्या? तो नहीं मिलेगी, याद रखिएगा, क्योंकि आफ्टर सम टाइम आपकी उसकी कीमत घट जाएगी, कुछ ना कुछ आपका वियर एंड टीयर आउट होगा, जिसकी वजह से आपका डिप्रिसिएशन कॉस्ट लगेगा और जिसकी वजह से इसका कीमत कम हो जाएगा। तो जब हम ग्रॉस में से डेप्रिसिएशन को माइनस कर देते हैं तो हमें क्या मिल जाता है, याद रखिएगा क्या मिल जाता है आपके, नेट मिलता है, ठीक है। यानी ग्रॉस में से डेप्रिसिएशन माइनस किया तो नेट मिला, ठीक है। यानी किसी वस्तु की कीमत कुछ समय बाद जो हो जाती है उसको हम लोग नेट कहते हैं। अब वाइस एंड वर्सा, आप लोग को अगर ग्रॉस फाइंड करना हुआ तो कैसे फाइंड करेंगे? अगर हमें मैंने कहा कि ग्रॉस में से हमने माइनस कर दिया डेप्रिसिएशन को तो आ गया आपका क्या, नेट, है ना, यहाँ पर नेट आ गया, ठीक है। पर अगर हम बात करें यहाँ पर, अगर हम अगर आपको नेट फाइंड नहीं करना, आप ग्रॉस फाइंड करना है, तो ग्रॉस फाइंड करने के लिए आप क्या करेंगे, इसी डेप्रिसिएशन को इधर ला देंगे, यानी आपके नेट प्लस डेप्रिसिएशन जो होगा वो हमारा हो जाएगा ग्रॉस, ठीक है। यानी आपको रियल प्राइस आपके मिल जाएगी, ठीक है। मान लीजिए मैं एग्जांपल एक ले लेती हूँ। अगर किसी वस्तु की कीमत आपको एक हज़ार प्रेजेंट में मिली, आपने तुरंत ख़रीदा और आ, कुछ समय बाद, दो वर्षों बाद उसका डिप्रिसिएशन हुआ और वो अब वस्तु जो है सात सौ, मतलब उसका डिप्रिसिएशन पॉइंट है और वो कम हो गया, ठीक है। तो वन थाउजेंड माइनस क्या कर देंगे, सेवन हंड्रेड, जो कि हमारा डिप्रिसिएशन हुआ, और अब अब जो हमारा कॉस्ट आ गया, मतलब हमारा जो उस वस्तु की कीमत हो गई वो तीन सौ रुपये होगी। तो ये हमारा नेट है और ये हमारा जो वन थाउजेंड था ये हमारा ग्रॉस था, अंडरस्टैंड। तो ये जब आप डेप्रिसिएशन को प्लस नेट से कर देंगे तो हमें क्या मिल जाता है, ग्रॉस मिल जाता है। तो कभी कभी जो डिपिक्ट करते हैं इसको, प्रेजेंट करते हैं, रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, तो ग्रॉस अगर हम बात करें यहाँ पर माइनस डेप्रिसिएशन तो क्या मिल जाएगा, नेट मिल जाएगा, है ना। और अगर हम बात करें नेट कैसे, नेट से हम ग्रॉस की तरफ जाएंगे तो क्या करेंगे, जो है आप अगर हम बात करें यहाँ पर आपके प्लस डेप्रिसिएशन, ठीक है, प्लस डेप्रिसिएशन कर देंगे तो हमें क्या मिल जाता है, ग्रॉस मिल जाता है, अंडरस्टैंड, ठीक है। तो ये पॉइंट आप लोग लिख लीजिएगा। ये हमारा ग्रॉस एंड नेट के पॉइंट में डिफरेंस रहा। दूसरा पॉइंट अगर आपको याद करना है तो वो भी याद कर लीजिएगा, जिससे कि आप जो है ये जो G D P at market pi price आप नहीं फाइंड कर पाते वो इजीली फाइंड आउट कर पाओगे। तो डोमेस्टिक डोमेस्टिक और हम बात करें नेशनल, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है आपके। तो डोमेस्टिक क्या होता है, अगर इसको हम देखें तो जो हमने डोमेस्टिकली चीज़ें प्रोड्यूस की है ना, अपने इकोनॉमी के अंदर जो हमने चीज़ें प्रोड्यूस की, ठीक है, वो हमारा डोमेस्टिक हुआ, ठीक है। जैसे हमारे देश में अगर एक सौ चालीस करोड़ जो है पॉपुलेशन, इसमें जो एक सौ चालीस करोड़ पीपल्स ने जो इंडिया में रिसाइड करके जो प्रोड्यूस किया वो हमारा डोमेस्टिक हुआ। कुछ पीपल्स ऐसे भी होते हैं जो कि आपके बाहर काम करते हैं, है ना, पर उनका इनकम यहाँ पर तो नहीं लेंगे कि लेंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर तो डोमेस्टिक को निकालने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल इस पॉइंट को याद रखिएगा, जो हमारी टोटल पॉपुलेशन रिसाइड कर रही है कंट्री के अंतर्गत, वो हमारा जो प्रोड्यूस करेगी वो हमारा डोमेस्टिक होगा। नेशनल आप में नेशनल में क्या डिफरेंस होता है अगर हम बात करें तो डोमेस्टिक से अगर हम नेशनल पे जाना है तो net factor income from abroad ये हम ऐड कर देते हैं, जिससे हमें नेशनल प्राप्त हो जाता है, यानी आपकी राष्ट्रीय जो हमें आ, मतलब राष्ट्रीय आय फिर आप कुछ और फाइंड कर रहे हैं तो प्राप्त हो जाता है। इसमें net factor income from abroad यानी बाहर से जो आपको आय प्राप्त हुई उसको ऐड करना पड़ता है। अब net factor income from abroad कैसे निकालेंगे, तो फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड और जो फैक्टर इनकम टू अब्रॉड हुआ, ठीक है, वो हमारा इसके अंतर्गत आ जाएगा। याद रखिएगा कि net factor income from abroad की अगर हम बात करें, फर्स्ट ऑफ ऑल ये चीज़ समझिएगा, तो net factor income from abroad क्या होता है, इसमें हमारा होता है फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड, यानी जो हमारे देश के लोग बाहर रह रहे हैं उनका पैसा जो हमारे देश के अंतर्गत आ गया। मान लीजिए कि कुछ पॉपुलेशन इंडिया की जो बाहर रहती है, ठीक है, वो बाहर इंडिया में इंडिया में पैसे भेजती है, मान लीजिए सौ रुपये, हाइपोथेटिकल है, और हम जो पैसा बाहर भेजते हैं, ठीक है, कुछ लोग होंगे हमारे देश में जो बाहर के लोग रह रहे होंगे, जो यहाँ पर रिसाइड कर रहे होंगे और वो बाहर जाके रह, बाहर पैसे भेजते हैं, तो उनका पैसा तो जो हम या फिर कभी कभी हम जो है लोन के फॉर्म में दे देते हैं, कभी कभी इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, अदर जो है आपके तरीके से पैसा जो जाता है, तो ये आपके net factor income from abroad में आ जाता है। यानी net factor income from abroad क्या होता है, अगर हम बात करें तो नेट सॉरी आपके फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड यानी आपके एक तरीके से फीफा लिख लो। अगर हम बात करें माइनस तो आपके फैक्टर इनकम टू अब्रॉड, ठीक है, तो ये आपके माइनस कर दोगे तो हमें मिल जाएगा net factor income from abroad. अब डोमेस्टिक में आपके देश में जो प्रोड्यूस हुआ है ना, डोमेस्टिक मतलब आपके देश में जो चीज़ें बनी प्लस मतलब बनी या फिर जो आप इनकम अर्न किए, net factor income from abroad add कर दो, net factor income from abroad add कर दो, तो आपको क्या मिल जाएगा, आपका नेशनल मिल जाएगा। और राष्ट्रीय में से घटा क्या दोगे, net factor income from abroad घटा दो, आपके देश का जो आपके देश में लोग रिसाइड कर रहे हैं उनकी जो इनकम आ रही है, ठीक है, या फिर प्रोडक्ट आ रहा है, तो वो मिल जाएगा आपको। यहाँ पर ये माइनस होगा, यहाँ पर प्लस होगा। नेशनल एक बड़ा कंसेप्ट है, डोमेस्टिक एक छोटा, इसी वजह से net factor income from abroad आपके क्या हो जाएगा, यहाँ पर ऐड हो जाएगा। I think ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा जो कंसेप्ट क्लियर करना है वो आपके मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट का, क्योंकि ये दोनों में भी बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं और इसी वजह से जो है डेरिवेशन में आपकी प्रॉब्लम होती है। तो अगर हम बात करें फैक्टर कॉस्ट क्या होता है, what is factor cost, जिससे कि हमें पता चल सके कि डिफरेंस क्या है दोनों में। तो पहली बात अगर हम बात करें फैक्टर कॉस्ट यानी जो आपके जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पे जो हमें कॉस्ट पड़ा, ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पर आपके फैक्टर कॉस्ट की, तो फैक्टर कॉस्ट क्या होता है? मनी वैल्यू, ठीक है, money value of all goods and services, ठीक है। जो हमारा मनी वैल्यू होता है किसी और किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज का, वो हमारा क्या कहलाता है? Factor cost. जैसे आप लैंड को क्या देते हो, ठीक है, भूमि को क्या देते हो आप, अगर हम बात करें तो रेंट ही देते हो, ठीक है। आपकी अगर हम बात करें लेबर को क्या देते हो, ठीक है, लेबर को वेज देते हो, ठीक है। कैपिटल को क्या देते हो? इंटरेस्ट, और एंटरप्रेन्योरशिप या एंटरप्राइजेस को आप प्रॉफिट देते हो। तो ये आपका फैक्टर होता है, यानी money value of all final goods and of goods and services हमारा फैक्टर जो है कॉस्ट कहलाता है, ठीक है, ओके। और ये चीज़ याद रखना, this is use to calculate domestic and national level, हमारे जो है नेशनल और डोमेस्टिक लेवल पे कैलकुलेट होता है। एक चीज़ और आपको याद रखना है, जो हमारा फैक्टर कॉस्ट होगा उसमें हम क्या ऐड करेंगे? Net indirect tax. Net indirect tax जो है अगर हम बात करें इसमें ऐड कर देंगे तो हमारा क्या आ जाता है? मार्केट प्राइस आ जाता है। मार्केट प्राइस क्या होता है? मार्केट प्राइस अगर हम बात करें तो market value of goods and services, ठीक है। फैक्टर कॉस्ट क्या? Money value of goods and services. Market price क्या? Market value of goods and services होता है। तो जो आपका नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को अगर हम ऐड कर दे फैक्टर कॉस्ट में तो हमारा मार्केट प्राइस आ जाता है। तो ये नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस कैसे हमें मिलेगा भाई? तो नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को निकालने के लिए, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को निकालने के लिए हमें क्या माइनस करना पड़ता है? आपके indirect tax, indirect tax minus subsidy, ठीक है। यानी हम ये कह सकते हैं कि फैक्टर कॉस्ट कैसे निकलेगा, मतलब आपके मार्केट प्राइस तो फैक्टर कॉस्ट प्लस आपके इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी, तो हमें क्या हो जाएगा? मार्केट प्राइस गेन हो जाएगा। अंडरस्टैंड? ठीक है, तो आपको पॉइंट समझ में आया होगा। यानी फैक्टर कॉस्ट से हमें अगर मार्केट प्राइस पे जाना है तो हमें क्या ऐड करना होगा? Net indirect tax. What is net indirect tax? This is difference between, ये किसके बीच का डिफरेंस है? आपके इनडायरेक्ट आपके टैक्स का और माइनस क्या कर देते हैं हम? सब्सिडी, तो हमें नेट इनडायरेक्ट टैक्स मिल जाता है। वापस से अगर आपको फैक्टर कॉस्ट पे जाना है तो फैक्टर कॉस्ट पे अगर आपको वापस जाना है तो आपको माइनस कर देना है नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। यानी अगर आप फैक्टर कॉस्ट पे जाओगे, अगर हम इसको लिखें अल्टीमेटली क्या बनेगा, फैक्टर कॉस्ट पे जाने के लिए हमें मार्केट प्राइस में से माइनस करना पड़ेगा net indirect tax. What is net indirect tax? तो मार्केट प्राइस माइनस, अब देखिए किस तरीके से आपके डिस्ट्रीब्यूट होगा, इनडायरेक्ट टैक्स प्लस सब्सिडी, ठीक है। क्यों प्लस हुआ भाई? यहाँ पर आप सभी को पता है, अगर हम इस फॉर्मूले को लिखें तो क्या बनेगा, फिर से मैं लिखती हूँ, फैक्टर कॉस्ट इक्वल्स टू आपके market price minus net indirect tax. What is net indirect tax? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा इनडायरेक्ट टैक्स, या फिर आप जी एस टी लिख सकते हो जो प्रेजेंटली प्रिवेल कर रहा है, और सब्सिडीज़, है ना। अब इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो तो मार्केट प्राइस माइनस क्या हो जाएगा, इनडायरेक्ट टैक्स प्लस, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यहाँ पर, तो सब्सिडी प्लस सब्सिडी, तो ये हमारा फैक्टर कॉस्ट आ गया। अब आपको याद रखना है कि फैक्टर कॉस्ट निकालने के लिए क्या चीज़ें करनी पड़ती है, यानी नेट इनडायरेक्ट टैक्स को माइनस करना पड़ता है मार्केट प्राइस में से, और अगर हमें मार्केट प्राइस निकालना है तो फैक्टर कॉस्ट में हमें नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को ऐड कर देना है। तो फैक्टर कॉस्ट क्या होता है, money value of goods and services, understand, money value of goods and services. और अगर हम मार्केट प्राइस की बात करें तो market value of goods and services, understand, कितना आपके मार्केट वैल्यू है गुड्स एंड सर्विसेज का, और इसमें मनी वैल्यू पता चल जाती है आपकी गुड्स एंड सर्विसेज की, किससे, फैक्टर कॉस्ट से, अंडरस्टैंड। ये तो समझ में आया आपको। तो डिफरेंस क्या है दोनों में? मार्केट प्राइस यानी वो प्राइस होती है at which product is actually sold in the market, ठीक है। मार्केट प्राइस वो कीमत होती है जिससे पर्टिकुलर कमोडिटी वो एक्चुअली उसी कीमत पे बिकती है। जैसे मान लीजिए मैंने एक पेन का एग्जाम्पल लिया और पेन जो है वो सात रुपये की बिक रही है, है ना, ठीक है। तो सात रुपये में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होंगी आपके, फैक्टर कॉस्ट तो इंक्लूड होगा, plus net indirect tax include हो जाएगा, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, मार्केट प्राइस हो जाएगा। हो सकता है इस पेन को बनाने के लिए कुछ इनडायरेक्ट टैक्सेस लगे और हो सकता है कि आपके सब्सिडी भी लग जाए, ठीक है। अगर हम बात करें फैक्टर कॉस्ट की, तो amount paid to factor of production for their contribution in production process. उस सात रुपये को के पेन को बनाने के लिए कितना जो है आपके फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को हमें पैसे देने पड़े, ठीक है, जो हमें पैसे देने पड़े हैं उसको हम क्या कहेंगे, आपके फैक्टर कॉस्ट कहेंगे। यानी आप जैसे जब पेन बनाते हो ना तो आप कुछ ना कुछ लैंड लगाते हो, लेबर लगाते हो, कैपिटल लगाते हो, एंटरप्रेन्योर मतलब एंटरप्राइजेज में कुछ जो आपकी प्रॉफिट बनता है वो भी डिस्ट्रीब्यूट होता है, तो वो सारी चीज़ें फैक्टर कॉस्ट में आपके रहता है, ठीक है। तो फैक्टर कॉस्ट कैसे निकालेंगे, market price minus net indirect taxes, यानी आपको टैक्स भी माइनस कर देना है और प्लस सब्सिडी को जोड़ देना है जो सब्सिडी आपकी मिलेगी, ठीक है। तो ये आपके दोनों पॉइंट का डिफरेंस हुआ। यानी अब आपको कभी नहीं भूलना है ये चीज़ कि अगर आपको फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस पे जाना है, फैक्टर कॉस्ट से माइनस आपके मार्केट प्राइस पे जाना है, तो आपको प्लस क्या करना पड़ेगा, नेट इनडायरेक्ट टैक्स। और अगर आपको फैक्टर कॉस्ट से वापस से मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट पे वापस आना है तो नेट इनडायरेक्ट टैक्स को माइनस कर दो, और ये क्या होता है आपके इनडायरेक्ट टैक्स माइनस आपके सब्सिडी। अंडरस्टैंड? I think मुझे लग रहा है ये आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है, एलेबोरेट किया मैंने। अब इतने पॉइंट्स तुमने देखे, तुमने क्या क्या बातें सुनी यहाँ पर आपके, हम बात करेंगे तो यहाँ पर अब तुमने बात सुनी ग्रॉस की, ठीक है, नेट की, ठीक है, ग्रॉस एंड नेट। और किसकी बात सुनी तुमने? फैक्टर कॉस्ट, मार्केट प्राइस, और क्या देखा तुमने? तो अगर हम बात करें ग्रॉस नेट तो हो गया, और आपके फैक्टर कॉस्ट और एंड मार्केट प्राइस भी आपने देखा, साथ साथ आपने डोमेस्टिक एंड नेशनल देखा, ठीक है, डोमेस्टिक एंड नेशनल देखा, ठीक है। अब ये सारे एलिमेंट से बनाओ। ग्रॉस फैक्ट आपके अगर हम बात करें ग्रॉस, देखो प्रोडक्ट एक कॉमन चीज़ रहेगा सब में, तो मैं बनाती हूँ सारे एलिमेंट्स को। तो यहाँ पर हो जाएगा ग्रॉस, यहाँ पर तुमने ग्रॉस लिया, ठीक है, फिर डोमेस्टिक, यहाँ पर से डोमेस्टिक लिया, जी डी पी। अब एक बार फैक्टर कॉस्ट ले लो, फैक्टर कॉस्ट पहला एलिमेंट, फिर क्या हो जाएगा आपका G N gross national product at factor cost, understand, ऐसे लेते हैं ना आपके, बनाते हैं G D P at factor cost, G D P at market price, ठीक है, G N P at factor cost, G N P at G D P at market price, sorry आपके जी एन हो जाएगा ना, G N P at market price. फिर हम बात करते हैं नेट की, net N N P at factor cost, N N P at market price, ठीक है, यहाँ पर आपका हो जाएगा, ओके। और अगर हम बात करें तो एक होता है आपका N D P at factor cost, N D P at market price, ठीक है। ये छह एलिमेंट्स आपके निकल के आ जाते हैं इस पूरे जो आपके मैंने अभी क्लैरिफिकेशन दिया। चलो, तो ये तो थोड़ा एक्सप्लेनेशन हो गया। अब हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो हमने देखा कि डिस्ट्रीब्यूशन कोई अप्रोच नहीं होता है, हमें तीन अप्रोचेस पता है। एक आपका प्रोडक्शन अप्रोच जिसको वैल्यू एडेड मेथड भी कहा जाता है, एक अप्रोच हमारा है इनकम यानी आय विधि, और एक अप्रोच है हमारा एक्सपेंडिचर अप्रोच, ठीक है, एक्सपेंडिचर मेथड। तो कौन सा नहीं है आपके, डिस्ट्रीब्यूशन अप्रोच नहीं है। नेक्स्ट अगर हम बात करें gross domestic product measure the total, क्या बताता है G D P, income earned by citizen citizens abroad, यानी हमारे जो बाहर लोग रहते हैं वो इनकम अर्न करके रखते हैं। Value of all goods produced within a country, country's border, the value of export minus import, या फिर government expenditure on goods and services. तो आप सभी को याद रखना है कि ये क्या बताता है, value of all goods and services produce within the country's border, है ना, ठीक है। तो दोनों का देख लेते हैं हिंदी आपके। निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रीय आय मापने की विधि नहीं है? तो याद रखिएगा वितरण का दृष्टिकोण नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था सकल घरेलू उत्पाद यानी जी डी पी कुल मापता है, क्या मापता है भाई? देश की सीमाओं के भीतर उत्पादित सभी वस्तुओं की सेवाओं का मूल्य, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, net national income is calculated by subtracting depreciation from G N I, यानी ग्रॉस नेशनल इनकम में से हम डेप्रिसिएशन को माइनस कर देंगे, या फिर indirected indirect taxes from G D P, या फिर आपकी इनडायरेक्ट टैक्सेस को हम जी डी पी से माइनस कर देंगे तब हमें जब जो है आपका नेट नेशनल इनकम आ जाएगा, या फिर हम जो है personal income taxes from national income से निकाल देंगे, या फिर आपके government expenditure from G D P से निकाल देंगे तो आ जाएगा। तो याद रखिएगा कि एन एन आई आपका net net national income, net national income कैसे आएगा भाई, है ना। यहाँ पर आप देखो नेशनल निकाल रहे हो तो आपको भी यहाँ पर नेशनल ही चाहिए, तो यहाँ पर आनी आपके ग्रॉस नेशनल इनकम में से क्या माइनस कर देंगे, डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन को माइनस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा नेट नेशनल इनकम। अंडरस्टैंड। एक चीज़ याद रखिएगा कि जो जी एन आई और जी एन पी होता है उसमें बहुत ज़्यादा आपके डिफरेंस नहीं होता है, दोनों एक जैसे ही कंसेप्ट है। बट अगर हम बात करें जी एन आई की, जी एन आई में देखिए क्या होता है आपके, हम याद रखिएगा जी डी पी प्लस आपके जो net factor income from abroad है वो तो आपके ऐड करते ही करते हैं। बट अब देखिए डिफरेंस क्या है। सपोज़ एग्जांपल लेते हैं एक, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर जी एन पी की, तो जी एन पी को फाइंड आउट करने के लिए हम जो है आपकी जी डी पी में प्लस क्या करते हैं, net factor income from abroad, ठीक है। तो net factor income from abroad दो पार्ट में डिवाइड होता है, या फिर हमारे जैसे मान लीजिए इंडियंस क्या है बाहर जाके अर्न कर रहे हैं उनका पैसा माइनस कर देते हैं जो फॉरेनर्स हमारे देश में कमा रहे हैं वो वाला पैसा, ठीक है। मान लीजिए कि इंडियंस ने बाहर जाके दो सौ रुपये कमाए और हमारे फॉरेनर्स ने हमारे देश में सौ रुपये कमाए, और जी डी पी मान लीजिए कि हमारा वन थाउजेंड रुपीज़ है, तो जी एन पी फाइंड कैसे कर लेंगे, आपके one thousand rupees plus two hundred minus hundred, तो यहाँ पर आपके आ जाएगा ग्यारह सौ रुपये आपका क्या हो जाएगा जी एन पी। अब जी एन आई में क्या डिफरेंस होता है अगर हम बात करें यहाँ पर, तो जी एन आई में आपके जी डी पी, ठीक है, प्लस आपके आपके अगर हम बात करें net factor income from abroad होगा। तो मान लीजिए कि आपकी हज़ार रुपये जी डी पी है, net factor income from abroad यानी जो फॉरेन में हमारे देश वालों ने कमाया माइनस जो हमारे देश में फॉरेनर्स ने कमाया। मान लीजिए कि हमारे देश में जो फॉरेन जो फॉरेन हमारे देश वालों ने जो फॉरेन में जाके कमाया वो आपकी टू हंड्रेड है, बट मान लीजिए कि उस दो सौ में से सौ रुपये वहाँ पर खर्च कर रहे हैं रहने के लिए और सौ रुपये आपके देश में भेज दे रहे हैं, ठीक है। और फॉरेनर्स में हमारे देश फॉरेनर्स ने हमारे देश में जो है आपके सौ रुपये ही कमाया हुआ है। तो यहाँ पर जी एन आई में याद रखिएगा जो खर्च किया हुआ पैसा है वो आपके कैलकुलेट नहीं होगा, नहीं आपके यहाँ पर ऐड होगा, सिर्फ ये जो हंड्रेड रुपये भेजा गया है वही आपके यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऐड होता है। तो इसीलिए जी एन आई को निकालेंगे कैसे, one thousand प्लस आपके हंड्रेड जो भेजा आपके देश वालों ने बाहर से आपको, और सौ रुपये यहाँ पर ये कर देंगे, तो ये आप देखेंगे हंड्रेड। तो इसी वजह से आपके जी एन आई और जी एन पी दोनों में ये यही आपके माइन्यूट सा हमें डिफरेंस देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो हम जो नेट नेशनल इनकम कैसे निकालते हैं, नेट नेशनल इनकम के लिए हमें जी एन आई में से डेप्रिसिएशन को माइनस करना पड़ता है। तो यहाँ पर हिंदी में देख लेते हैं, शुद्ध राष्ट्रीय आय को घटाकर गणना की जाती है। तो इसमें आपके क्या होता है हमारा, अगर हम बात करें सकल राष्ट्रीय जो आय है आपका जी एन आई में से मूल्यह्रास को हम क्या कर लेते हैं, घटा देते हैं, तो हमें ये जो है प्राप्त हो जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following considers as an investment in context of national income accounting. किसको हम जो है आपके इन्वेस्टमेंट कहेंगे? क्या purchase of stock and bonds को कहेंगे, consumer spending on durable goods को कहेंगे, या फिर government spending on public education को, या फिर business spending on new machinery. तो याद रखिएगा जो बिजनेस आपके न्यू स्पेंडिंग करती है मशीनरीज पे, उसको हम जो है यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कहेंगे। इस वजह से आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें हिंदी में, तो राष्ट्रीय आय लेखांकन के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे निवेश माना जाता है? स्टॉक बॉन्ड की खरीद, टिकाऊ वस्तुओं का उपभोक्ता खर्च, या फिर आपके सार्वजनिक शिक्षा पर सरकारी खर्च, या फिर नई मशीनरी पर व्यावसायिक खर्च। तो यहाँ पर नई मशीनरी पे जो व्यावसायिक खर्च होता है ये हमारा जो है निवेश कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, expenditure approach to calculate G D P include which of the following component. अगर हम एक्सपेंडिचर मेथड की बात करें, ठीक है, व्यय विधि जो हमारी है उसमें कौन कौन से ऐसे कंपोनेंट है, कौन कौन से ऐसे जो है पार्ट्स हैं जो कि आपके इंक्लूडेड हैं। तो पहला ऑप्शन है consumption, investment, government expending and net export, या फिर दूसरा ऑप्शन है आपका consumption, saving, government transfers and export. तीसरा ऑप्शन है आपका import, export, government spending and taxes, and fourth option is consumption, government debt and inflation and आपके इंपोर्ट। तो अगर हम बात करें यहाँ पर जो आपका एक्सपेंडिचर अप्रोच होता है, यानी हम जो है व्यय विधि के अंतर्गत देखते हैं कि जो आपका कंजम्पशन होता है, investment, government spending and net export, यानी C plus I plus G plus N minus X, है ना, आपके एन एक्स, यानी आप नेट एक्सपोर्ट को यहाँ पर शो कर रहे हो, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट कर देते हो, ठीक है। इससे हम जो है आपके शो करते हैं, ये बेसिक कंपोनेंट्स होते हैं आपके एक्सपेंडिचर मेथड के, ठीक है। अगर आप इसको थॉरली देखेंगे, अगर आप थोड़ा सा इसको इलेबोरेट करेंगे, तो जो गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करती है, जिसको हम जी से डिनोट कर रहे हैं, फिर आप देखते हैं कि आपके ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन के लिए भी कुछ पैसे खर्च होते हैं, कुछ प्राइवेट कंजम्पशन के लिए भी पैसे खर्च वहाँ पर की जा किए जाता है, ठीक है। और फिर नेट एक्सपोर्ट, जिसमें एक्सपोर्ट माइनस इम्पोर्ट देखते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके, और इसी को हम क्या बोलते हैं, एक्सपेंडिचर मेथड को क्या बोलते हैं हम लोग, G D P at a market price, है ना, G D P at market price, जो कि हमारा क्या होता है, एक्सपेंडिचर मेथड ही हमारा G D P at market price होता है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखेंगे सकल घरेलू उत्पादन की गणना के लिए व्यय का जो व्यय दृष्टिकोण है इसमें कौन से घटक शामिल हैं, तो उपभोक्ता निवेश, सरकारी खर्च और शुद्ध निर्यात। ठीक है, ये आपके जो है इसमें इंक्लूडेड है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, which of the following represent the largest component of G D P in most of the economy. क्या आपका सी ज़्यादा बड़ा होता है या फिर आई आपका या फिर जी या फिर आपका नेट एक्सपोर्ट या फिर इम्पोर्ट। तो यहाँ पर हम बात करें, याद रखिएगा कि सबसे बड़ा जो होता है वो आपका सी होता है, कंजम्पशन। सभी हम मोस्ट ऑफ the economies में हम यही देखते हैं, जो कंजम्पशन होता है, जो हम खर्च करते हैं, ठीक है, वो हमारा सबसे ज़्यादा आपका होता है। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। तो हिंदी में देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन अधिकांश अर्थव्यवस्थाओं में सकल घरेलू उत्पादन में सबसे बड़े घटक का प्रतिनिधित्व करता है। तो प्रतिनिधित्व ना ही आपका निवेश करता है, ना ही सरकारी खर्च, ना ही शुद्ध निर्यात। आपका जो खपत होता है यानी जो उपभोग होता है वो सबसे बड़ा जो है भाग होता है किसी भी अर्थव्यवस्था के, मतलब आपके सकल घरेलू उत्पाद का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अभी जस्ट मैंने ये वाला क्वेश्चन करवा करवाया था अभी। फॉर्मूला फॉर कैलकुलेटिंग आपके ग्रॉस नेशनल इनकम यानी जी एन आई आपको कैलकुलेट करना है। तो ये क्या आपका G D P plus net export होगा, G D P minus depreciation को हम लोग जी एन आई बोलेंगे, या फिर आपके G D P net export minus taxes, या फिर आपके अगर हम बात करें यहाँ पर जी एन आई आपका G D P net export plus foreign remittance. तो अगर हम बात करें आपको निकालना है ग्रॉस नेशनल अगर हम इनकम, तो उसको निकालने के लिए आपका पॉइंट हो जाएगा जी डी पी प्लस आपके नेट एक्सपोर्ट यानी आपके एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपके क्या हो जाएगा, ए आ जाएगा। ठीक है, हिंदी में देख लेते हैं। सकल राष्ट्रीय आय की गणना करने का सूत्र है, तो यहाँ पर आपके क्या है, जी डी पी प्लस आपके शुद्ध निर्यात। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो आपका पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। When G D P is adjusted for inflation is referred to as, क्या उसको हम लोग रियल जी डी पी बोलते हैं, या फिर आपके नॉमिनल जी डी पी बोलते हैं, या फिर आपके ग्रॉस नेशनल इनकम बोलते हैं, या फिर हम नेट नेशनल प्रोडक्ट बोलते हैं। ये काफ़ी पॉइंट इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके एग्जाम्स में भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। ठीक है, अब आपको यहाँ पर दो कॉन्सेप्ट को समझना होगा, आपके नॉमिनल जी डी पी और रियल जी डी पी। अगर हम बात करें नॉमिनल जी डी पी की, तो नॉमिनल जी डी पी वो जी डी पी होती है जिसको हम करंट प्राइस पे आपके कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, करंट जो प्राइस होता है उस पर कैलकुलेट करते हैं, और रियल जी डी पी वो होता है जिसको हम कांस्टेंट प्राइस पे आपके कैलकुलेट करते हैं। और जी डी पी डिफ्लेक्टर का आपके क्या होता है, आपके अगर हम बात करें तो nominal G D P divided by real G D P into क्या करेंगे, हंड्रेड। ठीक है, तो नॉमिनल किसके, करंट प्राइस पे, और आपके अगर हम बात करें real G D P at constant price.
ठीक है, सपोज़ अगर मान लीजिए कि आपके देश में जो है साठ वस्तुओं का उत्पादन हुआ है, सिक्सटी कमोडिटीज़ प्रोड्यूस हुई हैं, उसकी कीमत जो है बीस रुपये चल रही है प्रेजेंट। ठीक है, तो यहाँ पर आपकी कीमत कितनी होगा, मतलब आपके टोटल जो एक सौ बीस रुपये हो गया है ना, प्राइस जो है आपकी क्वांटिटी और into price, price into quantity, तो एक सौ बीस की जो है वैल्यू आपके देश में प्रोड्यूस हुई है। ठीक है, अभी आपके देश में अगले वर्ष मान लीजिए ये दो हज़ार बीस का है, दो हज़ार इक्कीस में क्या हुआ कि अभी सेम क्वांटिटी प्रोड्यूस हो रही है पर प्राइस यहाँ पर तीस रुपये हो गया, जो कि करंट प्राइस रन कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर एक सौ अस्सी रुपये आपके यहाँ पर वैल्यू हुआ। ठीक है, यहाँ पर तो ठीक है दिख रहा है कि हमारा तो वैल्यू बढ़ गया, यानी हमारा नेशनल इनकम तो बढ़ गया, बट आप देख रहे हैं कि आपकी जो क्वांटिटी है वो सेम है, यहाँ पर प्राइस बस बढ़ा है। तो यानी कहीं ना कहीं ये जो आपको दिखा रहा है कि आपके देश में ये वैल्यू जो बढ़ी है वो क्या, ये जो आपका है वन वन ट्वेंटी से वन एटी गया, तो क्या ये रियल में ऐसा है? रियल में इस मतलब देखा जाए तो क्या क्वांटिटीज़ ज़्यादा प्रोड्यूस हुई हैं या फिर सिर्फ प्राइजेस बढ़े हैं? तो हमने देखा यहाँ पर कीमतें बढ़ी हैं। ठीक है, कीमतों में कोई भी आपके वो नहीं हुआ है, कीमत यहाँ पर बढ़ गई है, यानी कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन दिखा रहा है। ठीक है, और यही हमारा क्या होता है, आपकी नॉमिनल जी डी पी होती है। नॉमिनल जी डी पी वो जी डी पी जो कि आपके करंट प्राइस पे रन कर रही है। और मान लीजिए कि हम इसी उसी वर्ष आपके दो हज़ार इक्कीस में हम ले लेते कि साठ यूनिट का ट्वेंटी प्राइस, तो वन ट्वेंटी, जो कि हमारे रियल जी डी पी को बताता। ठीक है, तो मोस्ट ऑफ the time जब आपकी nominal G D P nominal G D P हमारे जो है रियल जी डी पी से ज़्यादा होती है तो क्या होता है, इन्फ्लेशन प्रिवेल करता है इकोनॉमी में। ये पॉइंट आपको याद रखना है। When nominal G D P is greater than real G D P then inflation prevailed in the economy, यानी आपकी महंगाई जो है आपके देश में रहती है। कैसे समझते हैं, क्योंकि अभी मैंने बताया कि साठ रुपये पहले प्रोड्यूस पहले क्वांटिटीज़ प्रोड्यूस हो रही थी, उस समय प्राइस आपकी बीस रुपये थी। साठ रुपये अभी भी प्रोड्यूस हो रहा है पर आपकी कीमतें तीस रुपये हो गई, इसकी वजह से आपको आप देखेंगे एक सौ अस्सी रुपये आपको उसी वस्तु का देना पड़ेगा, पर पहले एक सौ बीस ही था। तो ये आपके नॉमिनल जी डी पी होता है। नॉमिनल जी डी पी जब ज़्यादा होती है रियल से तो हमारा क्या होता है, याद रखिएगा कि इन्फ्लेशन होता है। पर अगर वाइस एंड वर्सा अगर हम बात करें यहाँ पर, अगर अगर मान लीजिए कि रियल जी डी पी ज़्यादा होगी तो real G D P is greater than nominal one, तो यहाँ पर याद रखिएगा आपके देश में डिफ्लेशन हो गया, यानी अपोजिट ऑफ इन्फ्लेशन, यानी आपके महंगाई का दर क्या हो रहा होगा, महंगाई जो है कम हो रही होगी। ठीक है, और जब हम नॉमिनल जी डी पी को रियल जी डी पी से डिवाइड करते हैं तो वही हमारा क्या होता है, कितना हमारा जी डी पी कितने परसेंट से डिफ्लेक्ट किया। जैसे अभी आपने देखा था कि आपका जो रियल जी डी पी था वो वन ट्वेंटी था, नॉमिनल कितना था आपका वन एटी था। ठीक है, और यहाँ पर आप मान लीजिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लीजिए, आप देखेंगे कितना डिफ्लेक्शन आया है। ठीक है, डिफ्लेक्ट कितना किया है। ठीक है, तो इसको फाइंड आउट करने के लिए आप जो है ट्वेल्व से डिवाइड करिए और आगे जो है कुछ पॉइंट्स आपको देखना पड़ेगा। ठीक है, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर कितना डिफ्लेक्शन हुआ है, अट्ठारह सौ डिवाइडेड बाई आप ट्वेल्व कर दो। ठीक है, आपका एक सौ बीस था है ना, आप यहाँ पर आ, ऑलरेडी यहाँ पर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके रखे थे, ठीक है। तो आपको पता चलेगा कितने टाइम्स आपके जो है प्राइसेस में इन्फ्लेशन आया है, कितना इन्फ्लेट किया है प्राइसेस, ठीक है। तो याद रखना नॉमिनल करंट प्राइस पे, रियल जो है आपके कांस्टेंट प्राइस पे रन करता है, ठीक है। अगर हम बात करें जो रियल जी डी पी है, रियल जी डी पी को अलग अलग नाम से भी जानते हैं। अगर हम बात करें इसका क्या क्या और नाम है, कांस्टेंट प्राइस जी डी पी, इसका एक और नाम है आपके कांस्टेंट प्राइस जी डी पी आपका कहलाता है। अगर हम बात करें आपके नौ और दूसरा नाम क्या है रियल जी डी पी का, ये not nominal का, यहाँ पर याद रखिएगा inflation corrected G D P, inflation corrected G D P भी इसको कहते हैं, ठीक है, करेक्टेड जी डी पी कहते हैं। अब क्वेश्चन में भी दिया है G D P is adjusted for inflation. अब एडजस्टेड हुआ है तो कौन सा हो जाएगा ऑप्शन आपका, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। तो यहाँ पर अगर हम बात करें जी डी पी की मुद्रास्फीति के लिए समायोजित किया जाता है, वो हमारी वास्तविक होती है, यानी ये हमारी वो जी डी पी होती है जो कि आपके स्थिर जो है कीमतों पे रहती है, जबकि ये वाली जी डी पी क्या होती है, स्थिर कीमतें नहीं, जो फ्लक्चुएट होती है कीमतें, उस पर आपके जो है नाममात्र जी डी पी हमें देखने के लिए मिलती है। तो ये दोनों पॉइंट को याद रखना है आप सभी को, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर करेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर हम जो है मुद्रास्फीति को समायोजित कर रहे हैं आपकी जी डी पी में, तो यहाँ पर यानी कौन सी हुई, वास्तविक जी डी पी आपकी करेक्ट हो जाएगी। आज का हम लास्ट क्वेश्चन लेंगे, which of the following is not included in calculation of G D P. कौन सा आपकी कैलकुलेशन में इंक्लूड नहीं होता है? Value of all goods and services included illegal activities, value of all goods produce in personal use, third one is value of intermediate good used in production process and value of government spending on public infrastructure. तो यहाँ पर ऑप्शन में साफ साफ लिखा हुआ है नॉट, तो नॉट हो जाएगा जो हम पर्सनल यूज़ के लिए करते हैं वो आपके जी डी पी में इंक्लूड नहीं होता है, ठीक है। जबकि अदर जो आपने ऑप्शंस देखे वो सारे आपके जी डी पी में इंक्लूड होते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा आपका, बी वाला हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। तो हम लोग जो है हिंदी में इसको देख लेते हैं। हिंदी में जो आपका ऑप्शन यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, निम्नलिखित में से क्या सकल घरेलू उत्पाद जी डी पी का गणना में शामिल नहीं है? तो याद रखिएगा जो व्यक्तिगत उपभोग होता है उसका मूल्य जो है आपके शामिल नहीं होता है, ठीक है, ओके। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चन रहे, मैंने एक्सप्लेन तो किया पर थोड़ा सा हिंदी में नहीं कर पाई, बट मैं नेक्स्ट टाइम ज़रूर कोशिश करूँगी। अगर आपको ये पसंद आया होगा तो हमें ज़रूर बताइएगा, और नेक्स्ट पे नेक्स्ट जो है लेक्चर में हम और इसी टॉपिक पे और भी क्वेश्चंस करेंगे और भी कॉन्सेप्ट को जो है सेटल इन करेंगे, जिससे कि आपके अपकमिंग एग्ज़ाम में अगर इस टॉपिक से कोई प्रश्न बने, यानी आपके राष्ट्रीय या नेशनल इनकम से प्रश्न बने, तो ज़रूर आप अटेम्प्ट कर ले जाओ। जुड़े रहिएगा चैनल पे, सब्सक्राइब ज़रूर करके रखिएगा, क्योंकि अभी भी बहुत सारे टॉपिक्स पे आपके वीडियो मिलने वाले हैं। जुड़े रहिएगा, धन्यवाद।